दोस्तो अगर आप एक student हो या फिर किसी company के employee तो कभी ना कभी आपको जुरूत पड़ती है एक poster बनाने की वह भले किसी competition के लिए हो किसी advertisement के लिए पर किसी movie के लिए तो आपको जुरूत पड़ती है अपने PC की Photoshop की लेकिन मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप एक normal poster अपने Android phone से तियार कर सकते हैं वो application कौन सी है और कैसे काम करती है वो मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा So let's get started दोस्तो application का नाम है posteroid आपको simply अपने play store पर जाना है और यहां पर आपको टाइप करना है posteroid जैसी आप सच करेंगे तो आपके सामने application खुल कर आजएगी आपको इस इंस्टोर कर देना है आप देख सकते हैं इसे जो rating मिली है वो मिली है 4.4 यानि कि यह काफी अच्छी rating है अगर आप इसके size की बात करते हैं तो इसका size है सिर्फ 3MB यानि कि यह काफी lightweight application है आपके mobile की game कितनी भी हो यह application अच्छे से काम करेगी आप देख सकते हैं इंस्टोर होच चुकी है अब हम इसे open करेंगे तो दोस्तो application open होच चुकी है आप देख सकते हैं यह application का पहला interface है आपको नीचे वाले box पर click करना है और randomly आपके mobile से कोई भी last photo take up कर लेगा आप चाहिए तो इसे change भी कर सकते है और जिसके ऊपर आप test लि सब्सक्राइब करेंगे साइब में आपको जो करसे मिल रहा है इससे आप बलर कंट्रोल कर सकते हैं इंक्रीस कर सकते हैं तो अगला जो आपको एंदी से डिनोट किया ओप्शन दिख रहा है यह text editing का option आप इससे text edit कर सकते हैं जो पहला option इसके अंदर दिया गया है उससे प्रेस करेंगे तो आप text को नीचे की तरफ compress कर सकेंगे अगर आप इससे दोबारा compress करना चाहते हैं उपर की तरफ तो आपको second option दबाना होगा तरफ लोप्शन में आपको कुछ limited art color मिल जाते हैं आप कोई भी color लेकर अपने text को उस color में convert कर सकते हैं यह बड़ा ही simple है तो अब मैं आपको एक poster खुद तियार करके दिखा हूँगा एक छोटा सा poster तो आप देखेंगे किस तरह इस पोस्टर में एक तियार कर सकते हैं कि दूस्तों रोग के ठर्ड ओप्शन में आपको तीन ओप्शन और मिल जाएंगे कोलम में आपको जो पहला ओप्शन है वो है एंगल का आप एंगल से किसी text को एडिट कर सकते है और जो second option है वो है border का इसका color आपके text color से match दोस्तों ऊपर corner में आपको जो option मिला है वो है save करने का option आप उस पर क्लिक करके तीन size में से save कर सकते है small, medium और large फिलाल हम इसे large में save करेंगे तो आप देख सकते हैं यह save हो रही कर सकते हैं तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी अब आप इसे like कर दीजिए चैनल को subscribe कर दीजिए और अगर आपको कोई doubt है तो आप नीचे comment कर दीजिए तो thanks for watching